Hey everyone, welcome back. And इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं logical operators in JavaScript. So logical operators क्या होते हैं, वाई they are useful, तो वो हम सब कुछ इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एंड ये एक बिगनर फ्रेंडली वीडियो होने वाला है। सो, पहले देखते हैं logical operators होता क्या है। सो logical operators का बेसिक मीनिंग क्या होता है, like we have three main logical operators जो है एंड, और एंड NOT. तो हम तीनों को इस वीडियो में देखने वाले हैं एंड इन तीनों को हम समझने वाले हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैं तुम्हें एक थियोरेटिकली बता देता हूँ, एक एग्जांपल देके एंड और और NOT का क्या फ़र्क होता है। एंड जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं और, है ना। तो अगर मैं तुम्हें बोलूँ, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं लेमैन लैंग्वेज में कि यार एक काम करो, तुम वहाँ जाकर, तुम वहाँ जाओ और सीधे खड़े हो जाओ। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैंने और का यूज़ किया, मतलब मैंने एंड बोला, तो मतलब तुम्हें वहाँ पर जाना भी है, मतलब पहली कंडीशन भी फुलफिल करनी है, एंड वहाँ जाकर सीधे खड़े हो जाओ, इसका मतलब दूसरी कंडीशन को भी फुलफिल करना है। तो और which means and, and का मतलब होता है सभी कंडीशंस को फुलफिल करना। उसके बाद हमारे पास आता है और, ठीक है, और इंग्लिश में और जिसको हम बोलते हैं हिंदी में या, या जैसे अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि यार या तो सीधे खड़े हो जाओ या वहाँ जाकर वहाँ चले जाओ, तो इसका मतलब होता है या तो तुम दोनों भी कर सकते हो या फिर किसी एक को तो तुम्हें फॉलो करना ही करना है। That means at least one condition should be true. And then we have not. Not का मतलब होता है बेसिकली ना, है ना। NOT मतलब येस uh, को लाइक ट्रू को फॉल्स कर देना एंड फॉल्स को ट्रू कर देना। तो एक एक करके इन तीनों को कोड में समझते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम एक एग्जांपल लेते हैं। लेट से मुझे बताना है कि क्या तुम एक एडल्ट मैन हो या फिर तुम एक टीनेजर बॉय हो, ठीक है। सो इस चीज़ में मुझे दो चीज़ें चाहिए होंगी, एक तो मुझे आपका जेंडर चाहिए होगा और एक मुझे आपका क्या चाहिए होगा, एज। सो लेट से मैंने यहाँ पर एक एज वेरिएबल बनाया which is equals to let say twenty, बहुत बढ़िया। एंड मैंने यहाँ पर एक और वेरिएबल बनाया that is gender, और मैंने इसको इक्वल्स कर दिया मेल के, ठीक है। अब मुझे क्या चेक करना है कि यार अगर तुम्हारी एज एटीन से बड़ी है एंड और नहीं एंड तुम्हारा जेंडर मेल है, तो मतलब कि तुम एक एडल्ट मेल हो। सो मैं क्या कर सकता हूँ, I can say if, ठीक है, age is greater than और इक्वल्स टू एटीन, तो ये मेरी पहली कंडीशन हुई, करेक्ट। अब एंड कैसे लिखते हैं, I can say and, मतलब हम दो बार एंड परसेंट का ऑपरेटर लगाते हैं, ओके, एंड इसको हम क्या बोलते हैं, एंड, दो बार लगाना है। अगर तुम एक बार लगाओगे वो बिट वाइज एंड बन जाएगा, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन एंड एंड मतलब दो बार लगाने से इसको हम क्या बोलते हैं, एंड। तो मैंने बोला तुम्हारी एज एटीन से बड़ी होनी चाहिए एंड जो तुम्हारा जेंडर है ना वो क्या होना चाहिए, डबल इक्वल्स टू मेल, ठीक है। डबल इक्वल्स का मतलब क्या होता है, बेसिकली हम चेक कर रहे हैं कि क्या ये इसके इक्वल है या नहीं। सिंगल इक्वल्स टू का मतलब होता है कि हम इस वैल्यू को इसमें असाइन कर रहे हैं, लेकिन डबल इक्वल्स का मतलब होता है कि हम चेक कर रहे हैं कि क्या ये वैल्यू इसके इक्वल है। तो अगर ये दोनों कंडीशंस ट्रू होंगी ना, क्योंकि हमने एंड ऑपरेटर का यूज़ किया है, तो अगर ये वाली कंडीशन भी ट्रू होगी एंड ये वाली कंडीशन भी ट्रू होगी तो ही ये पर्टिकुलर ब्लॉक चलेगा। सो कहना है से कि कंसोल डॉट लॉग कर दो दैट कि अगर तुम like you are adult male, ठीक है, because तुम मेल भी हो और तुम्हारी एज भी एटीन से बड़ी है, तो यार तुम एक एडल्ट मेल हो। And as you can see on my console you are an adult male, console dot log हो रहा है। अगर यही मेरी एज लेट से होती टेन, ठीक है, तो मैं अगर इसको टेन कर देता, so you can see nothing is coming on the console, because ये वाली कंडीशन तो ट्रू है, yes I am a male, लेकिन हुआ क्या, मेरी जो एज है वो वाली कंडीशन फॉल्स हो गई एंड ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट रन नहीं की, because and क्या बोलता है, सारी कंडीशंस ट्रू होनी चाहिए। Like you can even have multiple conditions, तुम ये भी कर सकते हो एंड मतलब मैं ट्रू लिख देता हूँ। तो जब तक ये सारी कंडीशंस ट्रू नहीं होंगी एंड के केस में, तब तक तुम्हारा ये नहीं चलेगा। तो अगर मैं अभी इसको लेट से ट्वेंटी टू कर दूँ ना, ये अब चल रहा है, एंड अगर मैं इस पर्टिकुलर कंडीशन को फॉल्स कर दूँ, इट विल नॉट वर्क. क्यों? बिकॉज एक कंडीशन को मैंने एक्सप्लिसिटली फॉल्स कर दिया। सो एंड ऑपरेटर क्या कहता है बेसिकली कि ऑल द कंडीशंस, ठीक है, all the conditions must be true, मतलब कि सारी कंडीशंस मैच होनी चाहिए तो ही मैं चलूँगा, ठीक है। तो ये तो हुआ एंड, एंड इसका ऑपरेटर क्या होता है, we just put double and. Okay, second हमारे पास आता है और, ठीक है। और का मतलब होता है यार जितनी भी तुम कंडीशंस दे रहे हो ना, जितनी भी, उनमें से कोई अगर एक भी ट्रू हो जाती है ना, मैं ट्रू मान लूँगा उसको, ठीक है। तो उस केस में क्या हो सकता है, जैसे सपोज मैं यहाँ पर और ऑपरेटर लगाता हूँ, और ऑपरेटर क्या होता है बेसिकली दो पाइप्स, ठीक है। ये कहाँ पर होता है, अगर तुम अपनी एंटर की के ऊपर देखोगे, ठीक है, एंटर की के ऊपर शिफ्ट दबा के उसको प्रेस करोगे तो ये पाइप ऑपरेटर बन जाएगा, ठीक है। तो इसको भी हमें क्या लिखना होता है, दो बार पाइप ऑपरेटर यूज़ करना होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, और, ठीक है। तो इसका मैं सिंबल यहाँ पे लिख देता हूँ। सो और का सिंबल क्या होता है, दो पाइप ऑपरेटर्स, ठीक है। और क्या करता है बेसिकली, वो क्या कहता है, कोई भी एक कंडीशन ट्रू हो जाए मैं चल जाऊंगा, दोनों ट्रू हो जाए तो भी मैं चल जाऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे, लेकिन at least one should be true. अगर दोनों फॉल्स हो जाती हैं फिर तो मैं बिल्कुल ही नहीं चलूँगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको सेव करता हूँ तो अभी क्या हो रहा है, अभी दोनों कंडीशंस ट्रू हो रही हैं, मैं मेल भी हूँ, मेरी एज भी ट्वेंटी टू है, दोनों कंडीशंस ट्रू हैं, तो ये चल रहा है, ठीक है। एक काम करते हैं, इधर वाली कंडीशंस को ना गलत कर देते हैं, तो मैं अपनी एज जो है ना वो टू कर देता हूँ, लेकिन ये तो अभी भी चल रहा है। क्यों? बिकॉज मेरी ये वाली पर्टिकुलर कंडीशन ट्रू हो रही है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, मैं जेंडर को चेंज कर देता हूँ फीमेल। अब क्या हुआ, अब दोनों कंडीशन ही फॉल्स हो गई, ना तो मेरी एज एटीन से बड़ी है एंड ना ही मेरा जेंडर मेल है, दोनों कंडीशन फॉल्स, अब ये नहीं चलेगा। तो at least one condition should be true. तो अगर मैं इसको वापस से ट्वेंटी टू कर दूंगा, सिर्फ ये वाली कंडीशन क्या हो जाएगी ट्रू, ये वाली कंडीशन क्या है फॉल्स। और ऑपरेटर क्या कहता है यार, एटलीस्ट, ठीक है, at least one condition should be true. तो बेसिकली यही डिफरेंस है एंड और और में। एंड जितनी कंडीशंस दी सभी ट्रू होनी चाहिए, और क्या कहता है यार एटलीस्ट एक कंडीशन तो मुझे ट्रू कर दो, ठीक है। तो इसमें हमने ये देख लिया एंड कैसे यूज़ करते हैं, डबल एंड का ऑपरेटर यूज़ करके, और कैसे यूज़ करते थे, ये दो पाइप ऑपरेटर्स को यूज़ करके हम और का यूज़ कर सकते हैं। एंड ये जो हमारे ऑपरेटर्स होते हैं जिसमें हमारे पास एक डबल इक्वल्स टू का ऑपरेटर होता है, इससे हम बेसिकली इक्वालिटी को चेक करते हैं। इक्वालिटी क्या होता है, अगर हम सिंगल ऑपरेटर का यूज़ करेंगे तो ये फीमेल वाली जो वैल्यू है ये असाइन हो जाएगी, तो ये तो हो गया असाइनमेंट ऑपरेटर।
But if you want to check the equality तो तुम क्या करते हो, डबल इक्वल्स का यूज़ करते हो। तो इसका मतलब क्या है कि ये दोनों अगर इक्वल हैं तो ट्रू, नहीं तो फॉल्स। तो ये बेसिकली एक बूलियन वैल्यू रिटर्न करता है। तो मतलब मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, I can say const, ठीक है, कॉन्स्ट ना करके एक मैंने लेट यूज़ करते हैं, लेट इज़ मेल, मान लो मैंने एक वेरिएबल बनाया, so I can say gender equals to equals to equals to, ठीक है, double equals to sing triple equals to के बाद में बात करेंगे, डबल इक्वल्स टू मेल। तो अगर मैं इसके ऊपर होवर करता हूँ, you can see is male क्या एक बूलियन वैल्यू है। तो ये basically double equals to operator क्या करता है, एक बूलियन रिटर्न करता है, ठीक है। सो, मेरे पास यहाँ पर एक बूलियन एक्सप्रेशन है, यहाँ पर एक बूलियन एक्सप्रेशन है, एंड इन दोनों के ऊपर मैं क्या कर रहा हूँ, और ऑपरेशन कर रहा हूँ। और क्या करता है, एक ट्रू हुआ तो भाई ट्रू है सारा, एंड क्या करता है, दोनों ट्रू होने चाहिए। सो, ये तो हमें समझ आ गया, एंड भी हमें समझ आ चुका है, हमें और भी समझ आ चुका है। तो एक और हमने डिस्कस किया था, that was not, ठीक है। नॉट क्या करता है, नॉट बेसिकली सिंपल है, वो हाँ को ना कर देता है और ना को हाँ कर देता है, मतलब ट्रू को फॉल्स कर देता है, फॉल्स को ट्रू कर देता है। सो नॉट के एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इन वेरिएबल्स को रिमूव कर देते हैं एंड एक वेरिएबल बनाते हैं नंबर, ठीक है। तो लेट से मेरा कुछ नंबर है फाइव, मुझे चेक करना है कि क्या ये नंबर ऑड है या इवन है, ठीक है, ऑड या इवन। तो मैं क्या कर सकता हूँ, देखो एक नंबर को इवन हम कैसे चेक करते हैं, दैट अगर मैं उसको टू से डिवाइड करूँ और रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है, मतलब वो पूरा पूरा टू से डिवाइड हो जाता है, तो मतलब कि वो क्या एक इवन नंबर है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, मैं बोलता हूँ इफ़, मैं क्या करूँगा, इस नंबर को ना मॉडुलस करूँगा टू से। अब ये मॉडुलस क्या होता है, ये परसेंटेज का ऑपरेटर क्या होता है, मैं समझाता हूँ। अगर तुम बेसिकली सिंपल अर्थमेटिक डिवाइड करते हो ना, तो ये क्या करता है, डिवाइड करके तुम्हें क्वोशेंट एज अ रिजल्ट देता है, है ना। जैसे इस केस में 2.5 आना चाहिए, ठीक है, बट मुझे 2.5 नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, मुझे इनका रिमाइंडर चाहिए। तो रिमाइंडर के लिए हम क्या करते हैं, एक परसेंटेज का यूज़ करते हैं। तो परसेंटेज बेसिकली क्या करता है, एक रिमाइंडर रिटर्न कर देता है। करके दिखाता हूँ। लेट से अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोर मॉडुलस टू, तो ज़ीरो आ रहा है, मतलब अगर मैं फोर को टू से डिवाइड करूँगा तो रिमाइंडर क्या आएगा, ज़ीरो। यही अगर मैं फाइव को मॉडुलस करता टू से, तो मेरा क्या आ रहा है, वन। Because वो क्या होगा, जब मैं इसको डिवाइड करूँगा एक बार तो मेरे पास रिमाइंडर क्या आएगा, वन रिमाइंडर आएगा। क्यों? Because वो कह रहा है टू इंटू टू फोर, तो four minus five minus four one, तो वन क्या आ रहा है, रिमाइंडर। सो अगर मेरा जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो आता है, क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, अगर वो ज़ीरो आता है तो मैं उसको बोल सकता हूँ कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, console dot log even number है, ठीक है। तो अभी मेरे पास कंसोल में कुछ भी नहीं आया because मैंने फाइव दिया था। यही अगर मैं फोर देता तो मेरे पास इवन प्रिंट हो जाता। तो ये चीज़ तो बहुत ईजी है, ये तो समझ आ गया। अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि तुमने ना यहाँ पे ऑड कंडीशन है, मतलब तुम्हें मुझे बताना है कि ये कब ऑड है। अभी तो हम सिर्फ ये बता रहे हैं कब ये इवन है, बट मैं चाहता हूँ कब ये ऑड है तुम्हें मुझे बताना है। तो हमारी जो कंडीशन है ना वो थोड़ी सी उल्टी हो जाएगी, दैट ये जो पर्टिकुलर नंबर मॉडुलस टू है ना एक्सप्रेशन, ये ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो जहाँ पर ऐसा कुछ आता है ना नहीं होना चाहिए, वहाँ पर हम नॉट ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। So what I can say equals to equals to zero को, मतलब ये तो है कि ज़ीरो के अगर इक्वल है, इसको मैं चेंज कर दूंगा एक्सक्लेमेशन मार्क इक्वल्स टू। तो इसका मतलब क्या होगा कि यार ये ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए।
तो यानी कि अगर ये वैल्यू ज़ीरो के इक्वल होगी तो ये कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स, बिकॉज मैंने नॉट का ऑपरेटर लगा दिया। बताया था ना, ट्रू को फॉल्स कर देता है, फॉल्स को ट्रू कर देता है। सो बेसिकली मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ कि जो नंबर को जब तुम टू से डिवाइड करके रिमाइंडर को लेके आते हो ना, वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, नहीं होना चाहिए, not equals to. So not का बेसिक एक्सप्रेशन क्या होता है, नॉट, ठीक है, एक एक्सक्लेमेशन मार्क। तो अगर मैं इसको सेव करता हूँ तो you can see nothing is coming. अगर मैं इसको फाइव करता हूँ so you can see odd is coming. एक एग्जाम्पल देता हूँ, लेट से मैंने यहाँ पे लिखा ट्रू, तो ट्रू की वैल्यू क्या होती है, ट्रू, एंड फॉल्स की वैल्यू क्या होती है, फॉल्स। यही अगर मैं इसको लिखूँ नॉट ट्रू तो ये क्या बन गया, फॉल्स, एंड अगर मैं लिखूँ नॉट फॉल्स तो ये क्या बन गया, ट्रू। तो नॉट उल्टा कर देता है, ट्रू को फॉल्स कर देता है और फॉल्स को क्या कर देता है, ट्रू कर देता है। सो इस कंडीशन में हम क्या कर रहे हैं, हम इस चीज़ को उल्टा कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है। मतलब तुम इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि यार ये वाली जो कंडीशन है that number modulus two equals to equals to zero, ये क्या कहती है, इवन। मैं क्या कर सकता हूँ, इस पूरे को ना एक ब्रैकेट में रैप करके यहाँ पे एक नॉट का ऑपरेटर लगा सकता हूँ। तो ये क्या करेगा, ये पर्टिकुलर कंडीशन क्या रिटर्न करेगी, अगर लेट से मेरा नंबर जो है फोर है तो वो फोर को टू से डिवाइड करके रिमाइंडर देखेगा जीरो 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 ट्रू, तो ये पर्टिकुलर कंडीशन क्या बन गई, ट्रू, एंड ट्रू का नॉट क्या होता है, फॉल्स, तो ये बेसिकली कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स। लेकिन अगर मैं इसको करता हूँ फाइव, जस्ट सेकेंड, या तो अगर मैं इसको फाइव करता हूँ तो देखना क्या होगा, number modulus two equals equals to zero, ये कंडीशन हो गई फॉल्स, है ना, बिकॉज हमारा आंसर तो वन आया होगा। लेकिन फॉल्स का नॉट क्या होता है, ट्रू, और ये पूरी कंडीशन क्या हो गई, ट्रू, एंड मेरा और जो है प्रिंट हो गया। So that's how your not works. तो बेसिकली ये क्या करता है, ट्रू को फॉल्स कर देता है, है ना, एंड ये क्या करता है, फॉल्स को ट्रू कर देता है। बस इतना ही काम है इसका, नथिंग एल्स। और इसका मार्क और इसका साइन क्या होता है, एक exclamation mark. So basically it's a not equals to. So इस वीडियो में हमने देखा logical operators, हमें एंड समझ आ चुका है, एंड डबल एंड का operator, and all conditions must be true, और समझ आ चुका है एटलीस्ट एक कंडीशन तो ट्रू होनी ही चाहिए, सारी भी हो सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड लास्ट में हमने देखा एक नॉट, तो नॉट क्या होता है, ट्रू को फॉल्स, फॉल्स को ट्रू। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ये बहुत ही बिगनर फ्रेंडली वीडियो था जिन्होंने कभी प्रोग्रामिंग नहीं की। सो वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye bye, take care.